ब्रश समझना है कि ब्रश कैसे काम करते हैं और स्कल्पटिंग कैसे होती है। एक्चुअली में ब्रश के थ्रू हम स्कल्पटिंग कहते हैं, ZBrush Sculpting के लिए ही जाना जाता है। तो कोई भी एक मॉडल आपको यहाँ से ऑन करना है लाइट बॉक्स से। तो ये यहाँ पर एक डेमो हेड करके एक चाइल्ड का हेड पड़ा हुआ है, इसको हमने एक्टिव कर लिया है डबल क्लिक करके, तो ये हमारी स्क्रीन पर आ चुका है। अब हम इसमें समझते हैं कि क्या ब्रश कैसे काम करता है। बेसिक सा एक फंडामेंटल हमें चाहिए ब्रश का। तो देखिए यहाँ पर साइड में आप देखोगे तो ये ब्रश के ऑप्शन आ रहे होते हैं, ये सारे के सारे ब्रश के ऑप्शन हैं। जैसे ये ब्रश कौन सा ब्रश है, ये ब्रश का टाइप है, और ये ब्रश का स्ट्रोक है, ये ब्रश में अल्फ़ा लगाना है तो, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ रही हैं। और उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें हैं ब्रश से रिलेटेड जो ऊपर भी आ रही हैं, हम इनको समझते हैं बेसिक सी। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो आपका यहाँ पर है स्टैंडर्ड ब्रश है, आपको दिखाई भी दे रहा है। तो स्टैंडर्ड ब्रश का काम क्या होता है, ये अगर आप चलाओगे इसके ऊपर तो देखिए ये मेज़ को ऊपर की तरफ खींच रहा है, पुल कर रहा है, ठीक है। जहाँ पर भी चलाएंगे, हम नॉर्मल कर रहे हैं अपने माउस से, कुछ भी आपने नहीं इसमें चेंजेस किए, आप सिंपली बस इसके ऊपर चला रहे हैं और ये यहाँ पर ऐसे चल रहा है, ठीक है, जैसा भी होगा। तो ये पर अगर आप इसका साइज़ दे, ये रेड कलर से आप देख रहे हो ना, ये रेड, ये ब्रश का साइज़ है, इसमें दो सर्कल बन के आ रहे हैं। तो जो आउटर वाला, बाहर वाला सर्कल है वो फोकल शिफ्ट है, ये ऊपर देखो लिखा हुआ है, और जो नीचे वाला सर्कल है छोटा सा वो ड्रॉ साइज़ है उसका। तो यहाँ से अगर हम ड्रॉ साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं तो आप देखो ब्रश का साइज़ भी ओवरऑल बढ़ गया है, राइट। तो अगर अब हम यहाँ पर चलाएंगे तो ये ज़्यादा एरिया को ऊपर उठा सकता है, क्योंकि अब ब्रश का साइज़ भी तो बड़ा हो गया है। अंडू कर लेते हैं। अगर इसका साइज़ हम थोड़ा सा छोटा करते हैं तो आप देखोगे ब्रश का साइज़ बहुत छोटा हो गया। अगर चलाएंगे तो ये जितना एरिया में ब्रश है उतने एरिया में ये उसको सरफेस को ऊपर कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए, तो ब्रश के साइज़ से हम ऐसे, तो डिपेंड करता है हमारे ऊपर कि अगर वेंस बनानी है तो हम ब्रश का साइज़ कुछ ऐसा छोटा करके रखेंगे, है ना, तभी तो वेंस बना पाएंगे। और हो सकता है थोड़े से हेयर बनाने हैं तो हल्का सा ब्रश का साइज़ बड़ा करके रखेंगे तो हम हेयर सिस्टम भी यहाँ से बना सकते हैं, राइट। तो इस तरह से हमें आगे काम करना होगा। तो बेसिकली जो ये हम कर रहे हैं ना, यही होता है स्कल्पटिंग, इसी को बोलते हैं स्कल्प्ट करना, है ना, ये इस तरह से। तो अगर हमें लगता है कि हमें यहाँ पर हेयर कुछ इस टाइप से बना लेने चाहिए तो हम थोड़े से ऐसे बना सकते हैं। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर भी बनाना होगा। तो ब्रश का साइज़ हम थोड़ा सा यहाँ से और बड़ा कर सकते हैं, देखिए। अब यहाँ पर देखिए ये फोकल शिफ्ट है, अगर हम इसको बड़ा कर देते हैं फोकल शिफ्ट को तो क्या होगा, ब्रश का जो सेंटर वाला ब्रश है उसका साइज छोटा हो गया। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये बिल्कुल डॉट डॉट सा बनना, क्योंकि जो मेन एरिया है ब्रश का वो बिल्कुल जरा सा हो गया, छो-, छोटा सा, बीच में बिल्कुल रेडिश सा। इसको थोड़ा सा हम कम करेंगे अगर, तो आप देखोगे अब रेडिश एरिया बीच में रेड वाला सर्कल बढ़ रहा है ये।
ठीक है ना। अब अगर इसको हम बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं, माइनस में कर देते हैं, अब चलाते हैं तो देखो ये बिल्कुल कैसा चल रहा है, एकदम हार्ड ब्रश की तरह चल रहा है, सॉफ्टनेस नहीं आ रही है, है ना। तो आप इसके फोकल शिफ्ट से कम ज़्यादा करके इसको छेड़ सकते हो, जैसा भी आपको करना है। आप देखिए ब्रश का साइज़ कैसे छोटा बड़ा होता जा रहा है। यहाँ से ड्रा साइज़ में मेन ब्रश इसका छोटा बड़ा होना है तो वो यहाँ से आप कर सकते हो। ये देखिए बड़ी आसानी से ये इस, इसी को हम आ, इसकी शॉर्टकट की से भी कर सकते हैं। जैसे अगर आपको यहाँ से डायरेक्ट करना है, यहाँ से नहीं करना है, तो यहाँ से आपको क्या करना है, आ, एस बटन प्रेस करना है। देखिए यहाँ पर ड्रॉ साइज आ गया डायरेक्ट। अब ये स्लाइडर यहीं से छोटा बड़ा आप कर सकते हो, है ना। कैसे, एस बटन प्रेस करना है, एस फॉर साइज, और यहीं से आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो ये शॉर्टकट है, आप यहीं से कर सकते हैं। तीसरा तरीका क्या है, आप इसी के ऊपर राइट क्लिक करोगे तो ये एक पैनल खुल के आ रहा है। यहाँ देखिए ड्रा साइज़ लिखा है, आप यहाँ से ब्रश का साइज़, ब्रश की सेटिंग वगैरह जो आ रहा है, फोकल ये वगैरह, ये सारी चीज़ें हम राइट क्लिक करके यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको ये ऑप्शन पता चल गया। अब यहाँ पर एक ऑप्शन और आता है जेड इंटेंसिटी का, राइट। तो जेड इंटेंसिटी का मतलब होता है कि ब्रश कोई भी वर्क कर रहा है वो कितनी पावर के साथ करेगा। तो अगर जेड इंटेंसिटी 25 है और ये इतना उठा रहा है ब्रश, तो इसको अगर हम फुल कर देंगे तो ये ब्रश और ऊपर उठाएगा सरफेस को। अब हमें इसकी सेटिंग करनी होती है कि हमें उस एरिया को कितना उठाना है, कितना नहीं उठाना है। हम इसको अगर और कम कर देंगे, 25 से कम कर देंगे, लाइक कि 10 या 11 कर दिया, और देखते हैं तो ये देखिए बहुत कम उठा रहा है ऊपर एरिया, है ना। इस जगह पर ये बहुत कम हो सकता है। इससे हम आईब्रो बनाना चाहें, क्योंकि आईब्रो बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं उठाई जाती हैं, तो ये हल्की हल्की सी आईब्रो हम उठा सकते हैं इसकी तरफ। अगर हम रिपीट करेंगे ब्रश को उसी के ऊपर तो एक एक करके थोड़ा सा और लेयर उसी में बढ़ाता जाएगा और ये ज़्यादा उठा देगा, कुछ इस टाइप से। आपको ये लिप्स थोड़े से और उठाने हैं ये, तो आप ऐसा कर सकते हैं, राइट। ये अब आपको क्या करना है, आपने इंटेंसिटी देख ली, इसकी पावर कितनी तेज़ी से ये ऊपर उठाएगा सरफेस को या नीचे दबाएगा। फोकल शिफ्ट देख लिया, ये ब्रश की हार्डनेस को कंट्रोल करता है। ड्रा साइज, ब्रश का टोटल साइज आपने यहाँ से देख लिया, ठीक है। ये जी एड लगा है, जी एड का मतलब होता है कि आप सरफेस को ऊपर उठा रहे हैं, राइट। ये देखिए इंटेंसिटी कम है, इंटेंसिटी को, अच्छा इंटेंसिटी का शॉर्टकट होता है यू, यू अगर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप स्क्रीन के ऊपर ही इंटेंसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए इंटेंसिटी आ रहा है, आप यहाँ से भी इसको कंट्रोल कर सकते हो। तो हम इसको अगर थोड़ा सा ऐसा चला देते हैं, राइट, तो ये ऐसे चल रहा है।
ऊपर उठा रहा है ना, पर क्यों ऊपर उठा रहा है? क्योंकि यहाँ से जी ऐड पे लगा हुआ है, राइट। तो जी सब पे अगर लगा दें तो क्या करेगा, अगर आप ब्रश चलाओगे तो ये उसी सरफेस को नीचे भी दबाना स्टार्ट कर देगा, राइट। तो इसके दो फंक्शन हो गए, क्या, ऊपर उठाने के लिए जी ऐड, नीचे दबाने के लिए जी सब। तो हम इसको थोड़ा सा नीचे दबा लेते हैं इस एरिया को, ये यहाँ पर, ये तो जहाँ जैसी रिक्वायरमेंट होगी उस तरह से ब्रश की सेटिंग हमें करते रहना है। अब देखिए ये लिप्स हैं थोड़े से अंदर जाने चाहिए, तो ब्रश का साइज़ थोड़ा सा हम करते हैं छोटा और इस एरिया को नीचे लेके जाना है थोड़ा सा लिप्स को, तो हम यहाँ पर लिप्स को नीचे लेके जाएंगे। हम चाहते हैं कि ऊपर का साइज़ थोड़ा सा ऊपर उठे, साइज़ थोड़ा सा बड़ा करेंगे, जी एड पे लगा देंगे क्योंकि ये सरफेस हमें ऊपर उठानी है। ये अब हमने ये सब तो कर दिया, पर अब हमें क्या करना है, जब ये हम जी एड या जी सब सरफेस को ऊपर नीचे उठा रहे होते हैं तो क्या होता है, सरफेस अनइवन हो जाती है। तो ऐसा करने के लिए हम इसको स्मूथ कर सकते हैं। आप किसी भी ब्रश को अगर शिफ्ट बटन को प्रेस करके चलाएंगे तो वो स्मूथ करेगा। देखिए सरफेस को, ये देखिए कितनी स्मूथ कर रहा है, ना तो वो ऊपर उठाएगा सरफेस को, ना नीचे लेके जाएगा, वो स्मूथ करके नॉर्मलाइज करेगा और मर्ज करने की कोशिश करेगा। ये देखिए यहाँ पर भी आप स्मूथ चला सकते हैं इस तरह से। तो शिफ्ट बटन को प्रेस करना है आपको। अब जैसे यहाँ पर है आपको मर्ज कराना है, साइज़ थोड़ा सा बड़ा करते हैं, शिफ्ट के साथ इसको चलाएंगे, देखिए कितना स्मूथ कर रहा है ये। तो आपको स्मूथ करना है, सरफेस को नीचे लेके जाना है, ऊपर लेके जाना है, क्या करना है ये आपको डिसाइड करना होगा। तो आपने जेड इंटेंसिटी देख ली, ड्रा साइज यहाँ से कर लिया, शॉर्टकट देख लिया, राइट क्लिक से आपने देख लिया हम क्या क्या कर सकते हैं। तो आई थिंक ब्रश का आपको थोड़ा सा नॉलेज हो गया होगा। अब हम अगले सेशन में मिलेंगे आपको नई सेटिंग के साथ में, कुछ नए ऑप्शन के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू. चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए। Thank you.